जै श्री राधिये दोस्तों मैं एस्ट लोजर नीलू चहोदरी केपी की बाणी चैनल में आपका बहुत-बहुत स्वागत करती हूँ रोजाना राशी फल से सम्मन्दित सभी परकार की जानकारी पाने के लिए हमारे चैनल केपी की बाणी को सब्सक्राइब जरूर करें अगर आपके जीवन में सेहत, रोजगार, कारोबार, परिवार, तामपत्ते जीवन और प्रेम सम्मन्द को लेकर कोई भी परिशानी है तो हमी मैसेज की जरीए जरूर बताएं मैं आपको परिशानी दूर करने की उपाए जरूर बताऊंगी राशी की पोरी जानकारे के लिए वीडियो को अंतक जरूर देखें अगर आपको अपनी शाधी के बारे में जानना है कि आपकी शाधी कब और किससे होगी कैसा रहेगा आपका जीवन साथी, शाधी कितने दूरी पर होगी, जल्दी शाधी के लिए क्या करें तो इसके लिए आप अपना नाम, शेहर का नाम, जनम दीन और जनम का समय सही समय दें कि आपका जनम सुभा में हुआ है या शाम में आपकी मदद जरूर की जाएगी, प्लीज अधूरी जानकारी ना दें, इससे आपको समय पर जानकारी नहीं दे पाऊंगी अगर आप लप मैरिज को लेकर भविश्यवानी पाना चाहते हैं, तो अपने पार्टनर का पूरा विवरन हमें कमेंट बॉक्स में दें, हम आपको जल्द से जल्द पूरी जानकारी देंगे अगर रिप्लाई करने में आपको देरी होती है, तो आपनी राश बिलकुल नहूं, आपको जबाब जरूर दिया जाएगा खास कर शनिबार और रविवार के दिन आप अपने सभी सवालों का जबाब पास सकते हैं शाधी को लेकर लड़के और लड़कियां दोनों ही उत्साहित रहते हैं, हाला की शाधी उपर वाले की क्रिपा से होती है, उन्होंने सब की चोड़ियां बनाई है सही समय आने पर शाधी जरूर होती है, आपको बस अपने सही समय तक सयम से इंतजार करना चाहिए जोति शास्त्र में विस्तार से बताया गया है कि हर राशी की किस साल और किस महीने शाधी हो सकती है इसी अधार पर आज मैं आपको बता रही हूँ मिथुन राशी के लड़के और लड़कियों की शाधी किस महीने में होती है, आए जानते हैं मैं और आप सभी राशी फल अपने नाम अनुसार देखते हैं जबकि राशी जनमदीन के अनुसार तै होती है इसलिए कभी अपने नाम से राशी फल ना देखीं बलकि अपनी जनमदीन के अनुसार राशी फल देखीं अगर आपको अपनी राशी के बारे में नहीं पता कि आपकी राशी कौन सी है तो आप कमेंट बॉक्स में अपना जनम दिन मुझे बताएं मैं आपको बताऊंगी कि आपकी राशी क्या है इसके साथ ही कुंडली देखकर भी राशी बताई जाती है अंक चोधिश गर्णा अनुसार 22 मई से लेकर 21 जून तक जिनका जनम होता है उनकी राशी मिथुन होती है इस राशी के लड़के और लड़कियों का नाम के यानि की कह से होता है मिथुन राशी के लड़के और लड़कियों की शाधी के योग 24 साल के बाद बनता है इस राशी की शाधी 24 साल के बाद और 29 साल से पहले हो जाती है जबकि मिथुन राशी के लड़के और लड़कियों की शाधी फरवरी, मई अथवा जून महिने में हो सकती है दिन मंगलबार, व्रस्पतिबार तथा रभिवार हो सकता है आपके अराध्य देव, भगवान, गनीश है जोतिश करना के अधार पर आपको यह जानकारी दी गई है इसमें बदलाब, संभव है तो दोस्तों इस तरह के और अन्य वीडियो देखने के लिए हमारी चैनल के डेस्पोर्ट अथवा प्लेइलिस्ट पर जाएं और अपनी राश्य नुसार वीडियो जरूर देखें तो दोस्तों आपको यह जानकारी कैसे लगी लाइक कमेंट और शेयर कर हमें जरूर बताएं अगर आप मेरी चैनल पर नए हैं तो मेरी चैनल को सब्सक्राइब करें साथ ही बल आइकन को प्रेस करना ना भूले माताराने की क्रिपा से आपकी चेहरे पर हमेशा मुस्कान बनी रहे आप सब परिवार स्वस्त एवं सुखी रहें आप सभी के प्यार और स्मेहे के लिए मैं आपको हिर्दे से धन्यबात करती हूँ आप लोग इसी तरह हमारे साथ जुड़े रहें इन ही शुपकामनाओं के साथ मैं आपसे विदा लेती हूँ तब तक के लिए मुझे इजाज़त दीजिए नमस्कार जे श्रीराधे